Hello students, welcome to revision YouTube channel. इस वीडियो में हम HPSSC द्वारा पूछे गए प्रीवियस ईयर में जो हिमाचल से रिलेटेड क्वेश्चन है उनको हम रिवाइज करेंगे। क्वेश्चन 121 है, महान क्रांतिकारी श्री यशपाल हिमाचल प्रदेश के किस जिले से संबंधित है? सिरमौर, शिमला, बिलासपुर या फिर हमीरपुर। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन डी करेक्ट रहेगा, हमीरपुर से संबंधित है ये श्री यशपाल। अगला प्रश्न है, सन उन्नीस सौ सतासी में परशुराम पुरस्कार का प्रथम प्राप्तकर्ता कौन था? सुमन रावत, अंजलि रावत, सुनीता रावत या फिर अंकिता रावत। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन ए करेक्ट रहेगा, सुमन रावत थी। अगला प्रश्न है, कैलूरी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में बोली जाती है? बिलासपुर, हमीरपुर, ऊना या फिर कांगड़ा। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन ए करेक्ट रहेगा, बिलासपुर में बोली जाती है कैलूरी, क्योंकि बिलासपुर जो है वो कैलूर रियासत से संबंधित है। अगला प्रश्न है, चंबा का संस्थापक कौन था? मेरू वर्मन, साहिल वर्मन, लक्ष्मण वर्मन या फिर चंपावती। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन ए करेक्ट रहेगा, मेरू वर्मन जो है वो चंबा का संस्थापक था। अगर चंबा टाउन की बात करेंगे तो कौन रहेगा उसका संस्थापक? साहिल वर्मन। अगला प्रश्न है, दियोट सिद्ध मंदिर हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? ऊना, हमीरपुर, चंबा या फिर मंडी। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन बी करेक्ट रहेगा, हमीरपुर में है ये दियोट सिद्ध मंदिर। अगला प्रश्न है, देहरा गोपीपुर कांगड़ा में कौन से पहाड़ी गांधी कहलाता है? बाबा मुंशीराम, बाबा काशीराम, बाबा उदयराम या फिर इनमें से कोई नहीं। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन बी करेक्ट रहेगा, बाबा काशीराम को जो है वो पहाड़ी गांधी के नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न है, डोडरा क्वार क्षेत्र हिमाचल प्रदेश के किस जिले में आता है? शिमला, कुल्लू, सोलन या फिर किन्नौर। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन ए करेक्ट रहेगा, शिमला में आता है डोडरा क्वार। अगला प्रश्न है, ज्वालामुखी मंदिर में पवित्र ज्वाला पर स्वर्ण छत्र किसने प्रदान किया था? अकबर, शाहजहां, हुमायूं या फिर जहांगीर। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन ए करेक्ट रहेगा, अकबर ने जो है वो प्रदान किया था स्वर्ण छत्र ज्वा ज्वालाजी मंदिर में। अगला प्रश्न है, Indian paintings from Punjab hills पुस्तक किसने लिखी थी? Indian painting paintings from Punjab hills किसने लिखी थी ये book? W G Archer, Andrew Wilson, B N Datar या फिर जेसी फ्रैंक। इसके जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन ए करेक्ट रहेगा, डब्ल्यू सी आर्चर थे उसके ऑथर। अगला प्रश्न है, हिब्रा जल विद्युत परियोजना हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? लाहौल स्पीति, बिलासपुर, किन्नौर या फिर चंबा। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन डी करेक्ट रहेगा, चंबा में स्थित है ये हिब्रा हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट। अगला प्रश्न है, कालका शिमला रेलवे ट्रैक पर सबसे लंबी सुरंग कौन सी है? बनोल, बरोग, बलोग, बड़ोग या फिर बलोग। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन सी करेक्ट रहेगा, बरोग जो है वो कालका शिमला रेल में सबसे लंबी सुरंग है।
अगला प्रश्न है IEC university is located at which place in HP? IEC विश्वविद्यालय हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है? बाथू, बद्दी, बारू साहिब या फिर कालू झंडा। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन डी करेक्ट रहेगा, कालू झंडा में स्थित है ये आईईसी यूनिवर्सिटी। अगला प्रश्न है, जुब्बरहट्टी विमानपत्तन हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है? शिमला, सोलन, कांगड़ा या फिर कुल्लू। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन ए करेक्ट रहेगा। जुब्बरहट्टी कहाँ पे स्थित है? शिमला में। अगला प्रश्न है, H R T C come into existence in which year? H R T C किस वर्ष अस्तित्व में आया? उन्नीस सौ चौहत्तर, सतहत्तर, अस्सी या फिर चौरासी। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन ए करेक्ट रहेगा, उन्नीस सौ चौहत्तर में बनी थी एच आर टी सी। अगला प्रश्न है, बघाट राजसी राज्य का अंतिम शासक था दुर्गा सिंह, दिलीप सिंह, जस्सा सिंह या फिर हरि सिंह। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन ए करेक्ट रहेगा, दुर्गा सिंह के थे अंतिम शासक बघाट राजसी राज्य के। अगला प्रश्न है, सांगला घाटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? किन्नौर, कुल्लू, शिमला या फिर लाहौल स्पीति। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन ए करेक्ट रहेगा, सांगला घाटी कहाँ पे स्थित है? किन्नौर में। अगला प्रश्न है, बड़ा शिगड़ी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? लाहौल स्पीति, किन्नौर, कुल्लू या फिर शिमला। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन ए करेक्ट रहेगा, लाहौल स्पीति में स्थित है बड़ा शिगड़ी ग्लेशियर। अगला प्रश्न है, रावी नदी का संस्कृत नाम है शतुद्री, पुरुषाणी, कालिंदी या फिर विपाशा। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन बी करेक्ट रहेगा, पुरुषाणी रावी का संस्कृत नाम है। और रावी का वैदिक नाम क्या है? वो है इरावती। अगला प्रश्न है, गुलेर राशि राज्य की स्थापना हिमाचल प्रदेश के किस शासक ने की थी? हरिचंद, आलमचंद, हमीरचंद या फिर अभयचंद। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन ए करेक्ट रहेगा, किसने की थी? हरिचंद ने। अगला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश का कौन सा जिला आर्द्र उपोष्ण कटिबंध में नहीं आता है? Which district of HP does not fall in the humid sub temperate zone? Kullu, Una, Shimla या फिर कांगड़ा। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन बी करेक्ट रहेगा, उन्नू जो ऊना जो है वो आर्द्र उपोष्ण कटिबंध में नहीं आता है। अगला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश में टोंस किस नदी की सहायक नदी है? यमुना, सतलुज, गंगा या फिर ब्यास। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन ए करेक्ट रहेगा, यमुना की सहायक नदी है ये, कौन सी? टोंस। अगला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश में बिलासपुर किस नदी किनारे पर स्थित है? सतलुज के पूर्वी किनारे पर, सतलुज के पश्चिमी किनारे पर, ए और बी दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन सी करेक्ट रहेगा, ए और बी दोनों, सतलुज के पूर्वी और पश्चिमी किनारे पर। अगला प्रश्न है, कौन सी किन्नौर जिले की घाटी नहीं है? पेजूर, मुलंग, वांगटू या फिर पोदर। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन डी करेक्ट रहेगा। पोदर जो है वो किन्नौर की घाटी नहीं है। अगला प्रश्न है, लक्कड़शाह एक प्रसिद्ध ब्राह्मण किसके कार्यकाल के समय में चंबा राशि राज्य की सेवा में थे? जोरावर सिंह, सुचेत सिंह, श्री सिंह या फिर गुलाब सिंह। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन सी करेक्ट रहेगा। श्री सिंह के समय में ये चंबा के राज, राशि राज्य के सेवक थे। कौन? लक्कड़शाह। अगला प्रश्न है, पंद्रह सौ पचासी ईस्वी में कांगड़ा के राजा विधि चंद ने अपने कौन से पुत्र को दिल्ली दरबार में बंधक के रूप में रखा था? प्रयागचंद, त्रिलोकचंद, रामचंद या फिर सुवीर चंद। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन बी करेक्ट रहेगा, त्रिलोकचंद। अगला प्रश्न है, सोलह सौ सतासठ ईस्वी में आ, के आसपास छियोग की स्थापना किसने की थी? गोवर्धन सिंह, नीरिंदर सिंह, जयचंद या फिर ताराचंद। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन सी करेक्ट रहेगा, जयचंद। अगला प्रश्न है, कौन सी महिला शिमला के राज भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्वयंसेवक नहीं थी? लक्ष्मी लक्ष्मी वर्मा, कमला देवी, सरला शर्मा या फिर लज्जा वर्मा। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन सी करेक्ट रहेगा, सरला शर्मा नहीं थी। अगला प्रश्न है, उन्नीस सौ उन्नीस सौ उनतालीस में शिमला में हुए शिमला पर्वतीय राज्य सम्मेलन में कौन से शासक उपस्थित नहीं थे? मंडी, बिलासपुर, बुशहर या फिर भागल। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन ए करेक्ट रहेगा। मंडी के जो राजा है वो वहाँ पे शामिल नहीं हुए थे शिमला पर्वतीय राज्य सम्मेलन में। अगला प्रश्न है, विख्यात स्वतंत्रता सेनानी पदम सिंह की मृत्यु कौन से वर्ष में हुई थी? 2007, 2011, 14 या फिर 15? इसका जो सही आंसर रहेगा, ये वाला आंसर जो है वो बोर्ड द्वारा इरेज कर दिया गया है। अगला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश के कौन से ज़िले में धामूशाह मेला लगता है? ऊना, चंबा, सोलन या फिर कांगड़ा। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन डी करेक्ट रहेगा, कांगड़ा में, कांगड़ा में लगता है ये धामूशाह मेला। अगला प्रश्न है, आर्मी हेरिटेज म्यूजियम शिमला में कौन से स्थान पर स्थित है? अनाडेल, जखू, संगति या फिर कैथू। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन ए करेक्ट रहेगा, अनाडेल में। अगला प्रश्न है, कौन सी यूरोपीय कंपनी कांगड़ा घाटी में चाय लाई? Nissan tea company, Tissot tea company, East India company या फिर पालको टी कंपनी। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन ए करेक्ट रहेगा, निसान टी कंपनी। अगला प्रश्न है, कौन से वर्ष में एचआरटीसी ने अपनी निजी कुरियर सेवा का आरंभ प्रारंभ किया था? 2000 में, 2005, 10 या फिर 15 में। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन ए करेक्ट रहेगा, 2000 में स्टार्ट की थी। अगला प्रश्न है, भारत का स्कॉटलैंड के तौर पर हिमाचल प्रदेश में कौन सी जगह प्रसिद्ध है? रिवॉल्सर, कांगड़ा, धर्मशाला या फिर डलहौजी। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन सी करेक्ट रहेगा, धर्मशाला प्रसिद्ध है भारत का स्कॉटलैंड के।
अगला प्रश्न है, कौन सा जिला सतलुज के प्रवाह द्वारा छुआ नहीं जाता? किन्नौर, सिरमौर, शिमला या फिर बिलासपुर? इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन बी करेक्ट रहेगा। सिरमौर होते हुए सतलुज नहीं बहती है, बाकी किन्नौर, शिमला और बिलासपुर होते हुए बहती है सतलुज नदी। अगला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश में कौन सी झील सात झीलों का समूह है? गड़ासरू झील, रेणुका झील, लामाडल झील या फिर नाको झील? इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन सी करेक्ट रहेगा, लामाडल झील। अगला प्रश्न है, यहाँ पर कौन कोई भी गर्म पानी का सोता नहीं है? मंडी, ऊना, कुल्लू या फिर शिमला? इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन बी करेक्ट रहेगा, ऊना में कोई भी गर्म पानी का सोता नहीं है। अगला प्रश्न है, नाथपा स्थान हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है? शिमला, सोलन, सिरमौर या फिर किन्नौर? इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन डी करेक्ट रहेगा। नाथपा जो है वो कहाँ पे है? किन्नौर में। और नाथपा जल विद्युत हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट भी है एक। अगला प्रश्न है, सन 1806 में गुरखाओं के विरुद्ध युद्ध के दौरान संसार चंद का सेनापति कौन था? गुलाम मोहम्मद, नादिर खान, घमंड सिंह या फिर मालखान सिंह? इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन ए करेक्ट रहेगा। गुलाम मोहम्मद थे 1806 में गुरखाओं के विरुद्ध युद्ध के दौरान संसार चंद के सेनापति। अगला प्रश्न है, सन 1621 में नाहन के किले और शहर की स्थापना किसने की थी? उदय प्रकाश, बुद्धि प्रकाश, नाहर नाहर प्रकाश या फिर करम प्रकाश? इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन डी करेक्ट रहेगा। करम प्रकाश थे जिन्होंने कि सोलह सौ इक्कीस में नाहन किले और शहर की स्थापना की थी। अगला प्रश्न है, उन्नीस सौ बावन में लोकसभा चुनाव में कांगड़ा सीट का प्रतिनिधित्व किसने किया था? टेकचंद, वीसी महाजन, हेमराज या फिर नेकराम? इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन सी करेक्ट रहेगा। कौन थे वो? हेमराज। अगला प्रश्न है, जिला चंबा हिमाचल प्रदेश में छतराड़ी में शक्ति देवी का मंदिर किसने बनवाया था? दिवाकर बर्मन, साहिल बर्मन, मेरू बर्मन या फिर लक्ष्मण बर्मन? इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन सी करेक्ट रहेगा। किसने बनवाया था? मेरू वर्मन ने। अगला प्रश्न है, शिमला गेटी थिएटर का वास्तुकार कौन था? C V Clark, G W Hutchinson, H Darwin या फिर नन ऑफ these. इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन डी रहेगा, नन ऑफ these. इन तीनों में से किसी ने नहीं किया था गेटी थिएटर का। इन तीनों में से कोई भी गेटी थिएटर का आर्किटेक्ट नहीं था। अगला प्रश्न है, कांगड़ा घाट कांगड़ा घाटी में किस वर्ष चाय बागान शुरू किया गया? अठारह सौ पचास, सत्तर, नब्बे या फिर उन्नीस सौ बीस? इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन ए करेक्ट रहेगा। अठारह सौ पचास में जो है वो कांगड़ा घाटी में चाय बागान शुरू हुआ था।
अगला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश के किन्नौर ज़िले में किस गाँव में उत्तम गुणवत्ता की ब्रांडी बनाई जाती है? नैसिंग, रिब्बा, कटगांव या फिर मोरांग। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन ए करेक्ट रहेगा, नैसिंग। अगला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय शिमला की स्थापना किस वर्ष हुई थी? 1970, 78, पचासी या फिर 2001। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन ए करेक्ट रहेगा, 1970 में हुई थी एचपी यूनिवर्सिटी की स्थापना। अगला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश में अधिकतर जनसंख्या द्वारा बोली जाने वाली भाषा कौन सी है? कहलूरी, पंजाबी, पहाड़ी या फिर डोगरी। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन सी करेक्ट रहेगा, पहाड़ी भाषा बोली जाती है। अगला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर राष्ट्रीय जै जैविक लेबोरेटरी स्थित है? National biological laboratory, Nurpur, Palampur, Hamirpur या फिर शिमला। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन बी करेक्ट रहेगा, पालमपुर में स्थित है ये नेशनल बायोलॉजिकल लेबोरेटरी। अगला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश में कुल कितने हवाई अड्डे हैं? एक, दो, तीन या फिर चार। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन सी करेक्ट रहेगा, तीन हवाई अड्डे हैं।